नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा चैनल Admissionwala पर। और आज के वीडियो में हम देखेंगे कि दिल्ली विश्वविद्यालय ने आज ही यूजी, पीजी और पीएचडी के लिए एप्लीकेशन कॉल की एडमिशन अगले ईयर एकेडमिक ईयर 2021 के लिए। तो देखेंगे इस वीडियो में कि स्टेप बाय स्टेप वो एप्लीकेशन फॉर्म कैसे भरना है एडमिशन के लिए। थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने की कोशिश करेंगे कि क्या होगा तरीका। और फिलहाल जब मैं ये प्रेजेंटेशन बना रहा था उस समय पूरी अपडेट नहीं था ये वेबसाइट, लेकिन अब ये हुआ है, आप इजीली वो सब कर सकते हो। तो चलिए देखेंगे बिना देरी करते वीडियो में शुरुआत और देखेंगे कि क्या है ये एडमिशन प्रोसीजर का। थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने की कोशिश करेंगे। तो वहाँ पे जो भी DelhiUniversity में जो भी एडमिशन होंगे तो एक तो होगा मेरिट बेस और दूसरा एंट्रेंस बेस यूजी के एडमिशन होंगे। मेरिट बेस यानी जो भी आपकी क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन होगी जिसे हम बारहवीं कहते हैं अंडर ग्रेजुएट के लिए, तो या फिर टेन प्लस टू, तो जो बोर्ड एग्जामिनेशन होगा उसके मार्क्स के आधार पर, उसके मेरिट, उसके मार्क्स जो आएंगे मार्क्स उस पर या फिर आए हुए उसके आधार पर मेरिट लगेगा और उस, उसके बेसिस पर एडमिशन मिलेगा कुछ कोर्स के लिए। कुछ कोर्स के लिए एंट्रेंस होगी, तो आप उनके वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं कि कौन कौन से कोर्स एंट्रेंस के लिए कौन से कोर्स अवेलेबल है वहाँ पे, या फिर जब आप एप्लीकेशन भरने के लिए जाओगे तो वहाँ पे भी आपको पता चल जाएगा कि कौन से एंट्रेंस के लिए कोर्सेस है। आपको online application, common application form भरना है अंडर ग्रेजुएट के लिए, कोई ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म की सुविधा उपलब्ध नहीं है। जैसे जैसे आगे वक्त बढ़ेगा तो फिर आपको अगला जो प्रोग्राम है उनका एडमिशन का वो पूरी तरह से पता चल जाएगा। हालांकि आज से एप्लीकेशन फॉर्म भरना शुरू हुए हैं, लेकिन बाकी का जो पूरा प्रोग्राम है उन्होंने अपडेट नहीं किया। बहुत जल्दी आपको पता चल जाएगा कि ये कब अपडेट होगा। फिलहाल कुछ बहुत सारे बोर्ड का या बहुत सारे बोर्ड का भी रिजल्ट बाकी है ट्वेल्थ का, तो उनका चल रहा है कि आपको बाद में उसे अपडेट करने के लिए दिया जाए। तो फिलहाल आपको देखेंगे कि फ़ीस आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए लगेगी। हालांकि मैं आपसे बीच में एक बात कहना चाहता हूं कि उनकी तरफ से ये अपील ही की गई है डीयू की तरफ से कि स्टूडेंट आप जित जितना हो सके उतना जल्दी आप भर दीजिएगा। जब ज़्यादा रश हो जाएगा तो फिर वेबसाइट स्लो होगी और फिर बाद में दिक्कतें आती है, तो आप एप्लीकेशन भर के रखिएगा और ये अच्छा सुझाव है। तो देखेंगे ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए हमें कितना फीस पेड करनी होगी। अगर आप ओपन कैटेगरी या फिर ओबीसी से बिलोंग करते हो तो फिर आपको ढाई सौ रुपीज़ देने होंगे। एस सी एस टी और ई डब्ल्यू एस और पी डब्ल्यू कैंडिडेट को हंड्रेड रुपीज़, ई सी एस स्पोर्ट्स वालों को एक हंड्रेड रुपीज़ एक्स्ट्रा देने होंगे। और अगर आप एंट्रेंस बेस एग्जामिनेशन के लिए जा रहे हो तो फिर अगर आप ओपन और ओबीसी हो तो साढ़े सात सौ रुपये आपको और देने होंगे। एस सी एस टी के लिए तीन सौ रुपये और देने होंगे। अगर आप एडमिशन कैंसिल करते हो तो कैंसिलेशन फीस आपके लिए वन थाउजेंड रुपीज़ लगेगी।
तो चलिए मुड़ते हैं अगला सेक्शन जो हमारा मेन मुद्दा है इस वीडियो का कि ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म कैसे भरे। तो फिलहाल उनके होम पेज पर एडमिशन पे आप चले जाओगे तो फिर यहाँ पे हालांकि आप अभी लिंक उन्होंने अपडेट किया है और डायरेक्टली आप वहाँ पे भी जा सकते हो। तो मैं आपको सभी रिक्वायर्ड जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आपको दिक्कत की दिक्कत कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। अगर आप उनके एडमिशन के पेज पर चले जाओगे तो फिर आपको वहाँ पे आपको नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा। आपको यहाँ से आप उनके पोर्टल पर भी जा सकते हो यूजी के। आपको लास्ट ईयर के कट ऑफ भी यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे। लेफ्ट हैंड साइड में लिंक है और आपको करिकुलम जो अपडेटेड है उनका वो भी वहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे कि मैंने कहा सभी लिंक रिक्वायर्ड अब लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए यहाँ पे यूजी, पीजी और M.Phil का उन्होंने पोर्टल पे दिया है, हम यूजी का देखेंगे फिलहाल इस वीडियो में। जैसे हम आगे जाओगे तो फिर आपको वहाँ पे इंफॉर्मेशन बुलेटिन या फिर इंफॉर्मेशन ब्रोशर जिसे हम कहते हैं वो भी अवेलेबल है, पूरा पढ़ लीजिएगा, पूरी इन्फॉर्मेशन वहाँ पे अवेलेबल है। आपकी सारी की सारी शंकाओं का निरसन वहाँ पे हो जाएगा। नीचे आपको कम्युनिकेशन के लिए मेल आईडीज़ भी प्रोवाइड किए गए हैं, जिसे दिक्कत होने के बाद आप उनको कम्युनिकेट कर सकते हैं। उनका जो ये पोर्टल है, फिर क्लिक करने के बाद अगर जाओगे आगे तो फिर ये यूजी का पोर्टल है। यहाँ पे आप फिलहाल colleges and courses and colleges में अपडेट नहीं है, लेकिन आप एडमिशन एफएक्यूज में जाकर वहाँ पे पूरी इन्फॉर्मेशन है अच्छी तरह से दी, वो भी आप पढ़ सकते हैं। या फिर ये वो सारे क्वेश्चन उन्होंने उनके इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में भी डाले हैं, वहाँ पर भी जाकर आप देख सकते हैं। तो जैसे कि हम शुरुआत में ही जानते हैं कि कोई भी हमें एप्लीकेशन करना है तो पहले हमें उसे रजिस्ट्रेशन करना होगा, हमारा लॉगिन आईडी और पासवर्ड क्रिएट हमें करना होगा, उसके बाद ही हम अंदर जाकर फॉर्म भर सकते हैं। तो पहले हमें न्यू रजिस्ट्रेशन करना है, उसके लिए आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कीजिएगा जो लेफ्ट हैंड साइड में अवेलेबल है, और जाइएगा आगे। आगे जाने के बाद फिर आप वहाँ पे इंस्ट्रक्शंस पढ़ लीजिएगा। छोटा सा फॉर्म है, आपको एप्लीकेंट का फुल नेम जो देना है वो एज पर आपके ट्वेल्थ मार्कशीट के जैसा ही देना है। जिनके रिजल्ट अभी तक नहीं आया है, बारहवीं का मार्कशीट ही नहीं आया है, तो फिर वो लोग आपको पता होगा कि आपने आपके हॉल टिकट पे नाम कैसा है। जनरली टेंथ और ट्वेल्थ पे सेम नाम होता है, कुछ ही लोगों का अलग होता है, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स का 95% या 98% स्टूडेंट्स का टेंथ और ट्वेल्थ पे जैसा ही नाम होता है, आप वैसा यहाँ पे डाल सकते हो। उसके बाद फिर आपको एक वर्किंग मेल आईडी उनको प्रोवाइड करना है, वर्किंग मेल आईडी वहाँ पे डाल दीजिएगा, उसे एक बार फिर से रेफर कीजिएगा, सॉरी कंफर्म कीजिएगा। आपको एक छः कैरेक्टर तक का या फिर उसे ज़्यादा का एक सुंदर सा पासवर्ड क्रिएट करना है, उसे एक बार री एंटर करना है। मोबाइल नंबर भी उसी प्रकार आपको 10 डिजिट वाला आपका मोबाइल नंबर वहाँ पे देना है, उसे री एंटर करना है और फिर कैप्चा डालकर आगे जाना है। और आपसे अपील की है डीयू की तरफ से कि आप गूगल क्रोम का जो अगर अपडेटेड ब्राउज़र यूज़ करेंगे तो आपको दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। जब आप ये कैप्चा डालोगे तो रजिस्टर के लिए क्लिक करोगे तो फिर आपका रजिस्ट्रेशन के लिए आपके लिए वेरिफिकेशन कोड आपके मेल आईडी और मोबाइल पे चला जाएगा। आप किसी से भी आप उसे लेकर वहाँ पे डाल दीजिएगा। आपके इस प्रकार जो लेफ्ट राइट हैंड साइड में दिखाई देगा मोबाइल का जो स्क्रीनशॉट है उस पर आपको दिखाई देगा कि उस प्रकार से आपको एक कोड आएगा, उसे यहाँ पे आपको डालना है, ओटीपी रिसीव रिसीव और कैप्चा डालना है और सबमिट ओटीपी पे क्लिक करना है। अगर 15 मिनट के अंदर आपको कुछ टेक्निकल इशू की वजह से या फिर सर्वर प्रॉब्लम की वजह से नहीं आता है ओटीपी तो फिर रिसेंड भी आप उसे कर सकते हो। ये सब होने के बाद आपको अकाउंट आपका वेरीफाई हो जाएगा और फिर आप एलिजिबल हो जाओगे लॉगिन करने के लिए। और राइट हैंड साइड में जो विंडो विंडो है वहाँ पे आप रजिस्टर मेल आईडी और आपका जो क्रिएट किया हुआ पासवर्ड है उसे डालकर आगे जा सकते हो। लॉगिन कीजिएगा। लॉगिन करने के बाद फिर आप जाओगे फर्स्ट पेज जो कि इंस्ट्रक्शंस आपके लिए वहाँ पे दिए, आप केयरफुली वहाँ पे पढ़ लीजिएगा आपको क्या क्या तैयारी करनी वहाँ पे सब दिया है उन्होंने। उसी प्रकार से फिर आपको तैयारी करके फिर आगे जाना है। सभी डॉक्यूमेंट को सेल्फ अटैच करके आप रखिएगा, जो भी आप स्कैन करके अपलोड करने वाले उनको पहले आप सेल्फ अटैच करके फिर उसे अपलोड कीजिएगा। पूरी डॉक्यूमेंट की लिस्ट वहाँ पे अवेलेबल है, जिस जिस प्रकार की आपकी कैटेगरीज होगी, जो जो आपकी रिक्वायरमेंट होगी उसके हिसाब से आप डॉक्यूमेंट तैयार करके रखिएगा। उनकी साइज़ भी उन्होंने वहाँ पे दी है, तो उस साइज़ के बीच की जो साइज़ होगी उसके हिसाब से आप डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करके रखें ताकि आपको आगे जाके प्रॉब्लम नहीं आएगा। ऐसा कोई अगर डॉक्यूमेंट है कि जो आपको अभी प्रिपरेशन के लिए आपने दिया है, आएगा अभी आपको उसके लिए आपने अप्लाई किया है, बाद में आएगा, तो उसकी रिसिप्ट भी उन्होंने अपलोड करने के लिए आपको ये सुविधा प्रदान की है। लेकिन आपको एडमिशन के वक्त आपको वो डॉक्यूमेंट जो होगा उसका ओरिजिनल आपको सबमिट करना होगा। ये सब आप पढ़ने के बाद वहाँ पे आपको आपने उसको एक बार टिक करना है वो ब्लू में, और आपको आपकी अनुमति देने की आपको पढ़ा है सब, और चलिए सबमिट करके आगे। जैसे आप आगे जाओगे तो फिर आपको दिखाई देगी कि एट स्टेजेस में आपको हमें ये एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट करनी है। Personal information, academic, entrance, sports, ECA और डॉक्यूमेंट अपलोड करनी है। उसे एक बार प्रीव्यू करना है और फाइनल सबमिशन के लिए जाना है, यानी कि पेमेंट के लिए हमें जाना है। तो ये सिंपल एट स्टेजेस में ये फॉर्म भरना है। उसमें जो पहला सेक्शन है पर्सनल इन्फॉर्मेशन, यही थोड़ा सा बड़ा है, बाकी सब छोटे छोटे सेक्शन है, आप उसे जल्दी निपटा सकते हैं। तो पर्सनल इन्फॉर्मेशन में देखेंगे पहले तो हमें आपका जो नाम है उसे डालना है। यहाँ पे फर्स्ट नेम, मिडल नेम और लास्ट नेम की तरह डालना है। आपके मार्कशीट के हिसाब से उन्होंने आपको रजिस्ट्रेशन के वक्त आपका नाम लिया, यहाँ पे फर्स्ट नाम, मिडल नेम और लास्ट नाम यहाँ पे देना है। जेंडर सेलेक्ट करते समय उन्होंने आपको आपको एक पॉपअप में एक मैसेज आएगा और आपको आगाह किया जाएगा कि फीमेल कैंडिडेट गलती से मेल ना सेलेक्ट करे, ताकि अगर ऐसा हुआ तो फिर आप आपकी जो भी फीमेल के लिए जो स्पेशल कॉलेज या फिर कोर्सेस है उसके लिए आप नहीं एलिजिबल हो जाओगे, तो फिर आप गलती यहाँ पे सिलेक्शन में ना करें। डेट ऑफ बर्थ डाल लीजिएगा, बाकी की जो इन्फॉर्मेशन आप उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी भरने में। अगर आप नॉन क्रीमी लेयर ओबीसी वाले हो तो फिर आपकी जो ओबीसी की आपकी स्टेट की जो कास्ट है वो सेंट्रल में होनी बहुत ही ज़रूरी है, और उसके हिसाब से फिर अगर है तो वहाँ पे ड्रॉप डाउन में आपका स्टेट आप सेलेक्ट कीजिएगा, आपके स्टेट के हिसाब से कम्युनिटी वहाँ पे आ जाएगी, उसे आपको सेलेक्ट करना है, इनकम सेलेक्ट करना है। अगर दूसरी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं तो फिर ये जो तीनों है स्टेट और स्टेट कम्युनिटी और इनकम, ये नहीं पूछेगा और आपका माइनॉरिटी का स्टेटस डालकर आपको जाना है आगे। अगर आप चाहे तो अल्टरनेट ईमेल आईडी और अल्टरनेट मोबाइल नंबर दे दीजिएगा और चलिएगा। अगर आप चाहे तो आधार भी दे सकते हैं, ये कोई मैंडेटरी फील्ड नहीं है, आप अगर चाहे तो उसे भर दीजिएगा, नहीं तो आप चलिएगा आगे। आगे जाने फैमिली डिटेल्स आपको वहाँ पे देनी है, मदर्स और फादर्स का नाम आपको देना है, उनके ऑक्यूपेशन देने हैं, बाकी की जो इन्फॉर्मेशन है मदर फादर्स के ऑफिस का एड्रेस और मोबाइल नंबर अगर चाहे तो आप दे सकते या फिर उसे खाली छोड़ सकते हो। दूसरा सेक्शन है कि वार्ड कोटा डिटेल्स। अगर आपके किसी स्टूडेंट के पिताजी और माताजी अगर वहाँ डीयू में काम करते हैं तो फिर उनके लिए स्पेशल सुविधा है। अगर आप एलिजिबल हो तो फिर आप यस बोल दीजिएगा या फिर नॉट एप्लीकेबल करके आगे चलिएगा। अगर आपने यस सेलेक्ट किया तो फिर आपको रिलेशन देना है, कौन है आपके वहाँ पे काम करने वाले और परमानेंट एम्प्लॉय, और कौन से कौन से कॉलेज में आप अप्लाई करना चाहते हो उसको आपको टिक जो है वो ब्लू टिक वहाँ पे सेलेक्ट करना है। अगर आप नहीं हो तो फिर चलिएगा आगे, अगर है तो फिर रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन फिल करके चलिएगा आगे। अदर कैटेगरी कोटा में भी आपको वहाँ पे अगर पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो फिर आपको ड्रॉप डाउन में बहुत सारे सब कैटेगरीज होंगी, वहाँ से आपको सेलेक्ट करना है आपका पीडब्ल्यूडी का टाइप, डिसेबिलिटीज आपको सेलेक्ट करनी है। उसी प्रकार अगर आर्म फोर्सेस में हो तो फिर उनके आपको प्रायोरिटीज सेलेक्ट करनी, पूरी प्रायोरिटीज की लिस्ट और पूरा डिटेल्स आपको उनके इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में मिल जाएगा। उसी प्रकार कश्मीरी माइग्रेशन के लिए भी आपको वहाँ पे अप्रोप्रिएट ऑप्शन चूज़ करना है और चलना है आगे। अगर आप जेकेएसएस या फिर जेएन के स्टूडेंट्स की जो स्कॉलरशिप है AICTE की, तो अगर उससे आप या फिर प्राइम मिनिस्टर जो स्पेशल स्कॉलरशिप जो AICTE के थ्रू चलाई जाती है, अगर उससे आप एलिजिबल हो तो भी आप वहाँ इसको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। अगर आप गवर्नमेंट गवर्नमेंट ऑफ नॉमिनी से किसी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो फिर सिक्किम से अगर आप करते हो बिलोंग तो यहाँ पे आपको उसका भी स्टेटस सेलेक्ट करना है। एड्रेस देना है, एड्रेस में आप एड्रेस लाइन वन में कुछ आधा एड्रेस डाल दीजिएगा, आधा एड्रेस आप सेकंड लाइन में डाल दीजिएगा। कंट्री स्टेट सिटी आप सेलेक्ट कीजिएगा, पिन कोड आपको वहाँ पे डालना है। अगर सेम एड्रेस करस्पॉन्डेंस और परमानेंट एड्रेस एक ही है तो फिर वो ब्लू टिक पे क्लिक कीजिएगा, अपने आप एड्रेस वहाँ पे अपडेट हो जाएगा। चलिएगा आगे। उसके बाद फिर हमें रिफंड के लिए अगर कुछ है तो पेरेंट्स का बैंक अकाउंट यहाँ पे देना है। आपके पेरेंट्स का नाम वहाँ पे डाल दीजिए, जिसका जिनका अकाउंट आप दे रहे हैं, फादर्स का दे रहे हैं तो फादर्स का नाम डाल दीजिए, अगर मदर्स का दे रहे हो तो उनका वहाँ पे नाम डाल दीजिएगा, अकाउंट नंबर उसे एक बार फिर से कंफर्म करना है, बैंक और आईएफएससी कोड डालकर ये सिंपल सी इन्फॉर्मेशन भरनी है और उसे सबमिट करके चलना है आगे। जब आप आगे जाओगे तो फिर नेक्स्ट स्टेज पे आपको पूरा जो आपने फर्स्ट स्टेज भरा है तो उसका पूरा प्रीव्यू दिखाएगा। एक बार आप फील्ड बाय फील्ड जाइएगा, अगर कुछ गलती हुई है तो एडिट करके आप उसे अपडेट कर दीजिएगा या फिर चलिएगा नेक्स्ट पे। जब आप नेक्स्ट पे जाओगे तो फिर अगला सेक्शन है एकेडमिक। तो एकेडमिक यानी यहाँ पे आपको अगर आप टेन प्लस टू ही होगा, अगर आप अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए जा रहे हो तो फिर आपका बारहवीं की इन्फॉर्मेशन या फिर टेन प्लस टू की इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देनी है। पूरी इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस पूरी पढ़ लीजिएगा आप। सेवेंटी थर्टी का जो मामला है उसका भी पूरा क्लैरिफिकेशन उन्होंने उनके इन्फॉर्मेशन ब्रोशर में या फिर इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में दिया है, आप उसे पढ़ लीजिएगा या फिर जब आप मार्क्स की एंट्री करोगे तब भी आपके समझ में आ जाएगा। जिन लोगों का स्टूडेंट्स का अभी तक रिजल्ट बहुत सारे स्टूडेंट का नहीं आया होगा तो वो अवेटेड वहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, आपको मार्क्स अभी भरने की ज़रूरत नहीं, बाद में आपके लिए खोल देंगे। जिन लोगों का ऑलरेडी आया है, अगर स्टेटस आपने चेंज कर दिया उसका, पास हो गया आपका स्टेटस, तो फिर आपको मार्क्स की एंट्री करनी है। आपका अगर वहाँ पे आपको थ्योरी और प्रैक्टिकल के अलग अलग मार्क की एंट्री करनी है। अगर आपका एटी ट्वेंटी का पैटर्न है तो वहाँ पे उस प्रकार डाल दीजिएगा, अगर हंड्रेड फिफ्टी का है तो उसी प्रकार के आप वहाँ पे डाल दीजिएगा, आपके मार्क्स आगे आ जाएंगे। तो एक बार आप पढ़ लीजिएगा वो वहाँ पे सेवेंटी थर्टी का पूरा माजरा क्या है। ये होने के बाद फिर आपको स्पेशल जो सब्जेक्ट है, अगर आपने पढ़ा है तो लैंग्वेज पढ़ी है तो वहाँ पे टिक टिक करना है। अगर आपने यस किया तो फिर थोड़ी सी एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपसे पूछेगा, वो आप वहाँ पे सेलेक्ट कीजिएगा और सबमिट पे क्लिक करके चलिएगा आगे। अगला सेक्शन है वो पूरी जो भरी हुई इन्फॉर्मेशन आपको दिखाई देगा, पूरी तरह से उसे देख लीजिएगा। अगर आप सेटिस्फाइड है तो फिर नेक्स्ट पे क्लिक करके चलिएगा आगे। अगला सेक्शन है एंट्रेंस एग्जामिनेशन। आपने जो कोर्स चुना है, आप जिस कोर्स के लिए एलिजिबल हो, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन जो दिए हैं वहाँ पे पूरे पढ़ लीजिएगा, आपके समझ में आ जाएगा। अगर आप एलिजिबल हो पर्टिकुलर कुछ कुछ कोर्सेज के लिए जो कि एंट्रेंस से बिलोंग करते हो, सॉरी जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन आपको देनी होगी और आप उसके एलिजिबल क्राइटेरिया जो है फुलफिल करते हो तो फिर आप वहाँ पे यस करके आगे जाएगा या फिर आप नो करके चलिएगा आगे। अगर आपने यस किया तो फिर आगे कोर्सेज की लिस्ट आएगी और इस कोर्सेज की लिस्ट में आपको जो भी जिससे जिससे अप्लाई करना है उसे आपको एसेस करना है और चलिएगा आगे। आगे जाने के बाद फिर आपको करने हैं आपके एंट्रेंस टेस्ट के लिए जो सेंटर है उसका प्रेफरेंस चार्ज आपको देने ही होंगे। लिमिटेड है सेंटर्स, आपको उसमें से ही चार का सुझाव आपको चुनाव करना है, प्रेफरेंस देना है। सबमिट पे क्लिक करके चलिएगा आगे। आगे जाने के बाद फिर अगर आपको एडिट करना है तो एडिट कीजिएगा, नेक्स्ट पे जाना है तो नेक्स्ट पे जाइएगा। जो भी अपनी इंफॉर्मेशन भरी हुई यहाँ पे वो डिस्प्ले होगी। आगे जाने के बाद फिर आपको जाना है स्पोर्ट्स। अगर स्पोर्ट्स कोटे से आप बिलोंग करते हो, स्पोर्ट्स कोटे से अगर एलिजिबल हो सॉरी, तो फिर आप यहाँ पे ऐड अनदर गेम स्पोर्ट करके उसको फिल कर सकते हो या फिर डायरेक्टली नेक्स्ट करके आगे जा सकते हो।
तो यहाँ पे जब आप आओगे तो यहाँ पे आपको कैटेगरी को येस करना है। येस करने के बाद स्पोर्ट्स कैटेगरी को येस करना है। उसके बाद आपको गेम आपका सेलेक्ट करना है। उसके बाद सर्टिफिकेट डिटेल्स आपको यहाँ पे डालनी है। नोट आप पहले पढ़ लीजिएगा अच्छी तरह से और फिर आप डिसाइड कीजिएगा, आप अगर एलिजिबल है तो फिर ये पूरी इन्फॉर्मेशन भर दीजिएगा, सबमिट करके चलिएगा आगे। अगर ये आपने सबमिट कर दी तो यहाँ पे वो दिखाई देगी। हालांकि मैंने यहाँ पे नहीं सबमिट की है या इसलिए वो नो दिखा रहा है। अगर आप उसे सबमिट करोगे तो यहाँ पे वो दिखाई देगी। आप नेक्स्ट पे चले जा सकते हो। नेक्स्ट क्लिक कीजिएगा, चलिएगा आगे। आगे जाने के बाद फिर ईसीए का, अगर ईसीए अगर आप यहाँ यहाँ पे रिकॉर्ड उसी प्रकार जैसे हमने स्पोर्ट का ऐड किया था उसी प्रकार यहाँ पे भी आप रिकॉर्ड ऐड कर सकते हो। अगर आपका कुछ है एनसीसी का है तो फिर आप यहाँ पर सेलेक्ट कीजिएगा, एनएसएस का है तो वो सेलेक्ट कर दीजिएगा। आपने जो एक्टिविटी उसके अंदर की है वो यहाँ पे लिस्ट होगी, उसको आपको टिक करना है। इसका भी पूरा ब्यौरा आपको इन्फॉर्मेशन ब्रोशर में मिल जाएगा, किसको कितना कितना वेटेज है उसके हिसाब से आपको पता चल जाएगा। पूरा इन्फॉर्मेशन भर दीजिएगा, सबमिट करके चलिएगा आगे। तो जब आप आगे जाओगे तो फिर नेक्स्ट स्टेज है आपको अपलोड करने हैं आपके डॉक्यूमेंट्स। आपने जो इन्फॉर्मेशन पर्सनल इन्फॉर्मेशन में भरी थी, एकेडमिक में भरी थी, उसके हिसाब से आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए आ जाएंगे। जैसे कि हमने कहा शुरुआत में ही आपको आपका फ़ोटो, आपकी सिग्नेचर, टेंथ मार्कशीट और फिर जैसे जैसे आपका कैटेगरी है तो फिर कैटेगरी का, अगर पीडब्ल्यूडी है तो पीडब्ल्यूडी का, जो भी कुछ आपने चुना होगा उसके हिसाब से आपको यहाँ पे अवेलेबल होंगे डॉक्यूमेंट। सेलेक्ट फाइल पर आपको क्लिक करके उसे सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको अगर स्टार्ट अपलोड करोगे तो फिर फाइल अपलोड होगी, कैंसिल करोगे तो जो आपने सेलेक्ट की हुई फाइल वो कैंसिल हो जाएगी। जैसे आप उस सभी को सेलेक्ट कर दोगे आपको यहाँ पे फाइल दिखाई देगी। व्यू फाइल पे क्लिक कर कर आप उसे पॉपअप में देख सकते हो। यहाँ पे आप सेव कर कर कंटिन्यू लेटर पे अगर क्लिक किया तो फिर आप होम पेज पे चले जाएगा और आपको स्टेज कितनी सेलेक्ट कंप्लीट हुई वो दिखाई देगी। बाकी की पेंडिंग स्टेजेस भी आपको वहाँ पे दिखाई देगी। अगर आप, आप सभी तैयारी है आपकी तो फिर नेक्स्ट पे क्लिक करके चलिएगा आगे। आगे जाने के बाद आपको एक बार फिर से पूरा फॉर्म प्रीव्यू होगा। मैं फिर से रिकमेंड करूंगा आपको कि पूरी जो डिटेल्स है सेक्शन वाइज आप पूरी फील्ड वाइज जाइएगा। अगर कुछ है तो एडिट करना है तो यहाँ से भी आप मॉडिफाई this section पे क्लिक कर कर पूरा सेक्शन एडिट कर सकते हो। फिर आइएगा आगे। अगर आप फुल्ली सेटिस्फाइड हो तो I agree पे क्लिक कीजिएगा और सबमिट पे क्लिक करके आप जाइएगा नेक्स्ट स्टेज जो कि है आपकी पेमेंट की स्टेज या फिर फाइनल सबमिशन की स्टेज। वहाँ पे भी आपको आपकी फीस कैलकुलेट करके आएगी। सभी इंफॉर्मेशन एक बार फिर से रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन वहाँ पे रीचेक होगी। आपको हर एक चेक बॉक्स में टिक करना है और उसे एग्री करना है कि आपने इंफॉर्मेशन चेक की है। और फिर उसके बाद आप चाहे तो यहाँ पे भी रुक सकते हो। अगर आपने होम पे क्लिक किया तो फिर आप होम पेज पे चले जाएगा और आपकी सिर्फ जो पेमेंट की स्टेज है वो कम कंप्लीट करने की रहेगी और वहाँ पे वहाँ से भी आप वहाँ पे जा सकते हो या फिर पेमेंट गेटवे पे क्लिक करके आप जा सकते हो उस पेज पर जो कि ये पेज है। यहाँ पे आप अगर अपने होम पेज पे आ गए, यहाँ पे क्लिक किया होम पे पे लेटर पे, तो फिर इस पेज पर आप आ जाओगे और यहाँ पे आपको पेमेंट का पेंडिंग दिखाई देगा। कंटिन्यू एप्लीकेशन पे क्लिक करने के बाद आप जा सकते हो फिर से इस स्टेज पर और गेट अगर या फिर आप पेमेंट गेटवे पे क्लिक करोगे तो भी जाओगे इस पेज पर, तो फाइनली पेमेंट पे आओगे, आ जाओगे sorry. Net banking, debit, credit और यूपीआई से आप पेमेंट कर सकते हो। यूपीआई अभी फेमस है तो फिर यूपीआई के देखेंगे, आपको वहाँ पे मोबाइल नंबर आपका ऑटोमेटिक आ जाएगा, ईमेल आईडी ऑप्शनल है, आ, बाकी की इंफॉर्मेशन ऑप्शनल है, आ, सिर्फ आपको वीपीए देना है, आपका जो भी आपका एड्रेस होगा वो आपको आपका यूपीआई आईडी वहाँ पे देना है, जिस आईडी पे आपकी उनकी रिक्वेस्ट चली जाएगी और जो भी एप्लीकेशन है उनका उस यूपीआई आईडी से एसोसिएटेड वहाँ उस एप्लीकेशन में आपको वो उनकी रिक्वेस्ट दिखाई देगी। ढाई सौ रुपये का या फिर जो भी आपकी फ़ीस होगी उसका उनका आपको पेमेंट करना है। वहाँ पे पेमेंट होने के बाद फिर यहाँ पे आपको उसका स्टेटस दिखाई देगा। हालांकि मैंने पेमेंट नहीं किया इसलिए मेरी स्टेज अभी भी पेंडिंग दिखा रही दिखाई दे रही। अगर आपने पेमेंट कर दिया तो फिर आपका फाइनल सबमिशन हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही था। अगर मैं आपके मन में कोई सवाल है, कुछ अपडेट आता है, फिलहाल वो अपडेट कर रहे हैं उनका वेबसाइट, तो ज़रूर मैं उसे आपको देने की कोशिश करूंगा। आपके मन में अगर कोई सवाल है तो पूछिएगा मुझे कमेंट्स में, मैं पूरी कोशिश करूंगा उनके जवाब देने की। तो चलिए रुकते हैं यहाँ पे, फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार। जाते जाते मैं आपसे एक सिंपल रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, लाइक करना ना भूलिएगा। Thank you.